दार्जलिंग के भाजपा पत्यासी राजो बिष्ट ने फासी देवा पिकव वैंग दुरगटना में मृतकों और घायलों के परिजनों से द मुलाकात कर व्यक्त की सम्वेदना मदद का दिया आस्वासन प्रसासन की भुमिका पर भी खड़े किये सवाल सिलिगुडी के सफ रोड पर नगनिगम का बेदखली अभ्यान शुरू रोड के किनारे या फूतपात पर कबजा करने वाली दुकानों को किया गया ध्वस्त अन्बियू छात्रा की रहसे माई मौत मामले में हुआ बड़ा खुलासा सुसाइड नोट के साथ मिले कई जरूरी सामान परिजनों ने दोसी को करी सजा देने की मांग की अंतराष्टे गिरों का सदस्य होने के आरोप में सिलिगुरी से गिरफतार आरोपियों को आज कोट में किया गया पेश दुकान से कई सीम कार्ड, सीम बॉक्स, फरजी आधार कार्ड, वोटर कार्ड और अन्य मातपुन दस्तावेज हुए थे बरामत सिलिगुरी भक्ती नगर थाने के सामने इस्थित दो दुकाने आग से जलकर खाक सिलिगुरी के मेर गौतम देव ने अगनी कांड स्थलका किया दोरा, प्रभावित व्यफसायों से की बात ची सिलिगुरी रामकृष्ण मिशन पर हुए हमले को लेकर पुलिस की भूमिका पर सिलिगुरी के भाच्पा विधायक संकर घोष ने आज जोरदार हमला बोला, उठाए कई सवाल सिलिगुरी के सांतिनगर बहवाजार इलाके में फिर हुई चोड़ी पांच लाख रुपे का सोना और बीस हजार नगत लेकर चंपत हुए चोर, पुलिस मामले की जाच में जुटी सिलिगुरी के भारत बंगलादेश सीमा पर लगे कंटीले तारों को पार कर तसकरी के आरोप में गिरफतार आरोपी को कोट में किया गया पेश, दो की गोली लगने से हुई थी मौत जल्पाइगुरी के दिन बाजार में एक दुकानदार के सारे फल सरक पर फेकने के आरोप में दो व्याफसायों के बीच विवाद, इलाके में ट्रैफिक जाम की स्थिती को पुलिस ने किया नियंतरन में बिजली बिल में व्रिद्धी के विरोध में कुझ विहार सिटी एडिया सीपी आयम कमीटी की ओर से चौपाटी से सटे पावर स्टेशन के सामने किया गया धर्ना परदेशन, सरक किया गया जाम, बिजली विभाग को दिया गया गया ग्यापद नियू अलिपुरद्वार स्टेशन परिशा से ट्रेन से 40 लाख रुपाए मुले का एंटाडा रेहरी बीज किया गया बरामत हाला कि घटना में किसी की गिरफतारी नहीं हो सकी जलपाईगुरी मैनागुरी थाने की पुलिस को मिली एक और बड़ी सफलता, अवयाद सराब के साथ 6 गिरफतार, 92 कार्टून से मिले 2288 बोतल वीदेसी सराब नकसलबाडी के बेंगई जोत इलाके में ट्रेन की चपेट में आने से मानसिक रूप से विक्षिप्त एक व्यक्ति की हुई मौत, जी आर पी एफ और नकसलबाडी पुलिस घटना की जाच मिजुटी व्रिद का शब बरामत होने से मैनागुडी में फैलिस संसनी, परिवारिक सूत्रों के अनुसार, सुभा परोसियों ने व्रिद को घर के पास एक पेड़ से लटका हुआ पाया, पुलिस पुरे घटना की जाच मिजुटी सिलिगुडी में मौसम में आया बदलाब, सुभा हुई बारिश से लोगों को मिली राहत, अलिपुर मौसम विभाग के अनुसार, 22 माई को, दार्जलिंग, जलपायगुडी कालिंग पौंग, अलिपुर दुआर, कुछ बिहार, उत्री और दच्छिन दिनाजपूर, और म सिलिगुडी फार्मेसी हर मेडिसिन में 22 प्रतिशत छूट दे रहा है, साथ ही पूरे सिलिगुडी में फ्री होम दिलेवरी, सिलिगुडी के बाहर के बल 50 रुपे को डियर चार्टेस, और करने के लिए फोन करे, अब मेडिसिन के खर्चे में बचत ही बचत, मंडे टू सं और यहां 99.9% मेडिसिन आपको मिलेगी, सिलिगुडी फार्मेसी में पॉली क्लीक भी है जहां आपको सिलिगुडी के भैतरिन डॉक्टर से संपर कर सकते हैं, सिलिगुडी फार्मेसी नेताजी मोर शुभाषपली, काट डेक नमबर 9933990001 We focus on making students future ready with the needs of industry. By acquiring skills, make students competitive in their careers. With relevant skills, making students are more marketable. With collaboration, keep updated with industry trends. During course, students are earning from their activities in the industry. Supplements to on-job learning on a regular schedule, during course. Don't wait, secure your future now. Admission open. Medhavi Skills University. Singdam, Burmyok. Contact us at 987-487-5876 or visit our website www.msu.edu.in Attention students! Are you worried about courses and colleges? Shape your dreams! Meet 50 Premier Institutes at oldest and most reputed 20th Safe Education Fair at City Centre Uttrayim, Siliguri on 25th and 26th May 2024, 10 a.m. to 7 p.m. Entry free! Also, win smartwatch, mobile phone, visiting the fair. Radio partner Radio Misty 94.3 FM. For details, call 9830-758-408 or log in to www.safevents.com. झाल